नमस्कार जी वेलकाम आज ओपना डेरी फर्म में अब आ गई है जर्सी जे वाई 07 टैग नमबर है इसका पूरी डिटेल इस वीडियो में आएगी तो ये वीडियो पे बने रही है और जो फार्मर्स पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो हमारा चैनल जो तो आईए आज की वीडियो शुरू करते हैं तो ये है टैग नमबर 7 जर्सी जो की सेकेंड टाइमर है और WWS मैट के सीमन की है ये जर्सी और जो लेंथ है जो बॉडि वेट है बिलकुल शांदार कॉम्पिटिशन लेवल की ये जर्सी है और बाकी जो नॉर्मल आप पहाड देखिए कितना टीट में गैब है और पीछे तक पूरा शुरू होके एल शेप में अटर जा रहा है इसका तो ये बहुत कम गायों में होता है जर्सी में स्पेशली क्योंकि जर्सी हाई जिल्डर मिलना उतना ही मुश्किल है जितना कि आप हर फार्मर के पास चले जाओ जो वीडियो में आपको अडर देखिए कैसा है पूरा एल शेप अडर है और वेंज वगरा बिलकुल पिंक टीट्स है जितना होना चाहिए जर्सी में बॉड़ी बेट पूरा मैयर करके भी आपको दिखा देंगे कि फाइव कौंटल बॉड़ी बेट की ये जर्सी है और लेक् पूरे करती है ये पूरे करती है मिलक कपेस्टी इसकी 30 से 35 लिटर रहेगी सेकिन लक्टेशन में और जो इसकी सीमन की डिटेल करें तो बात तो ये डबलो डबलो एस के क्रेज सीमन से प्रेगनेंट है मिल्क कपेस्टी इस टाइम पे गर्मी में भी तकरीबन तकरीबन 30-35 लिटर के साथ-साथ 5 से लेके 5.2 तक इसकी फैट रहेंगी और कोई भी फार्मर अगर अच्छी ब्रीड पे काम करना चाता है तो ये उसके लिए एक golden opportunity है कि ये 7 number tag की जर्सी हमारे पास available है तो for sale है और पूरे साल में ऐसी 10 या 12 जर्सी मिलती होंगी तो हर महिने कोई एक जर्सी आती है कई बार तो ऐसी मिलती नहीं है फर्स्ट टाइमर मिल जाती है जो इतने दूद की नहीं होती पर जिस भाई को दूद के लिए गाएं चाहिए कि हाँ भी 30-35 लिटर की और आगे ब्रीड त्यार करने के लिए तो सबसे टॉप क्लास की जर्सी हमारे पास available है रेट इसका डेड़ लाक रुपे रहेगा कोई भी फार्मर पर्चेस कर सकता है